hi friend, मेरा नाम सिंटू कुमार है और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel digital touch vision. मेरे चैनल में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं 1 kva stabilizer के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए मेरा 1 kva का stabiliser जो मैंने अभी न्यू परचेज कर लाया हूँ। तो चलिए इसकी पूरी फुल डिटेल बताने वाला हूँ आप लोगों को, क्या क्या फैसिलिटी है और क्या लगा हुआ है इसमें कंपोनेंट। तो चलिए फर्स्ट कंपोनेंट देखिए, 1 kva का ये मेरा ट्रांसफार्मर है जो कॉपर बाइंडिंग कॉइल में है। ये दो कॉइल बाइंडिंग में आती है, कॉपर में आती है, एक एल्युमिनियम कॉइल बाइंडिंग में आती है। तो फिलहाल मैंने इसे कॉपर कॉइल बाइंडिंग में लिया लिया हूँ क्योंकि मुझे हैवी ड्यूटी इसे लेनी है। कॉपर कॉइल बाइंडिंग है जो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलती है ट्रांसफार्मर इसकी, और इससे कंपेयर एल्युमिनियम कॉइल बाइंडिंग लेती है, लेकिन उसका थोड़ा सा टिकाऊ बहुत कम है क्योंकि वो हैवी ड्यूटी नहीं दे पाता है इससे कंपेयर कॉपर कॉइल बाइंडिंग से। तो फिलहाल मैंने इसे कॉपर कॉइल बाइंडिंग में इसे लिया हूँ। चलिए दूसरे कंपोनेंट की बात की जाए तो देखिए इसका ये चैनल है जिससे आप मैनुअली रूप से कंट्रोल कर वोल्टेज को अप डाउन कर सकते हैं। फिर उसके बाद की जाए, इसके बाद देखिए डीपीडी इसका लगा हुआ है। उसके बाद ये देखिए इसका मीटर है जो वोल्टेज बताती है हम लोग को कि कितना वोल्टेज मेरा अभी है। इसका देखिए रिले है, 909 है, रिले का कंट्रोलर है। ये जो आउटपुट होती है उसका सॉकेट है जो ट्रांसफार्मर अपना वोल्टेज दो सौ अढ़ाई सौ को भी निकालती है, जिस प्रकार का आपको सेट किया हुआ हो। और इसका आउटपुट है, इससे आप लाइन को बाहर आप लेकर यूज कर सकते हैं। इसका देखिए फ्यूज है, कभी कोई दिक्कत होती है तो फ्यूज उड़ जाती है और काफ़ी आपका पूरा सामान जो इसमें लगा हुआ कंपोनेंट बच जाती है। तो इसका एक फ्यूज है। अब देखिए इसका सायरन है, जब वोल्टेज बढ़ती है, जैसे दो पर दो सौ पर आपका कंट्रोलिंग किया गया है इस रिले के थ्रू आपका कि 200 पर ऑटो कट हो जाए तो उसके बाद ये बीप करना स्टार्ट देना स्टार्ट कर देती है कि वोल्टेज ऑटो कट हो चुकी है। उसके लिए ये स्पीकर इसका लगा हुआ है। बस इतना ही फैसिलिटीज़ में दिया गया है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का stabiliser है। मैंने तो अभी परचेज किया है, इसके थोड़ा सा यूज़ करके मैंने देखा हूँ। तो यह अभी हैवी लोड लेती है 1 kva का। तो अभी बात की जाए, मैं इसे कंपेयर एक दूसरे पुराने मेरा था उससे मैं इसे कंपेयर कर रहा हूँ कि देखिए उसमें क्या क्या फैसिलिटी दिया। तो, तो मैंने इसे कल ही परचेस किया हूँ। देखिए इसका ये ऊपर का ढक्कन है इस प्रकार से देखिए, और इसका आगे का ये देखिए फ्रंट का ये है। देखिए पावर का ऑटो कट होगी तो ये लाइट जलेगी। इसका डीपीडी है जो अप डाउन और तीन ठो है, देख सकते हो ऊपर डाउन और नीचे की ओर है। इसका देखिए वोल्ट मीटर है जिसे वोल्टेज बताती है, और इसका ये चालन है।
जिसे आप मैनुअली रूप से कंट्रोल कर वोल्टेज ले सकते हैं। तो इसमें दो प्रकार के stabiliser आती है। एक आती है ऑटोमेटिकली, जो ऑटोमेटिकली आपको ये चलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, ऑटोमेटिकली किया हुआ रहता है, उसमें कंट्रोल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कितने भी वोल्टेज रहे आपको अढ़ाई सौ वोल्टेज या दो सौ वोल्टेज जितने भी फिक्स कर आपको दिया रहता है, मीटर में आपको वहीं शो करेगा। अगर वोल्टेज कम है तो ऑटोमेटिकली बनाकर उतने वोल्टेज आपको देगा। इसमें मैनुअली रूप से करने के लिए <clears throat> ये वोल्टेज कंट्रोलिंग करना पड़ता है आप लोग को। तो आप देहात क्षेत्र में रहते हो तो आप इसी प्रकार का ट्रांसफार्मर परचेज कीजिए और ट्रांसफार्मर बोल रहे हैं, इस प्रकार का stabiliser ही आप लोग परचेज कीजिए, जिससे आपको वोल्टेज अप डाउन कर आप कंट्रोल कर लीजिए। क्योंकि देहात में बहुत है बिजली की समस्या रहती है, कभी बिजली ज़्यादा वोल्टेज में रहती है, कभी कम वोल्टेज में रहती है, तो आपको इस, इसको मैनुअली रूप से इस्तेमाल कर आप अपना कोई भी वर्क कर सकते हैं। अब इससे कंपेयर किया जाए दूसरे मेरे पुराने वाले जो 1 kva का stabiliser है, तो चलिए मैं इसे दिखा दे रहा हूँ किस प्रकार का इसमें कंपोनेंट और फैसिलिटी दिया गया है। तो देखिए 1 kva का ये मेरा ट्रांसफार्मर जो काफ़ी पुराना है, काफ़ी दिनों से मैंने ये कॉपर क्वाइल वेल्डिंग में ही पहले भी मैंने इसे लिया था, तो ये अच्छी क्वालिटी में है। जिसका देखिए इसका चैनल है और इसका डीपीडी है और <laughs> इसका भी देखिए लाइट लगा हुआ है दो ठो, और इसका मीटर है जो पुराने वाले मीटर है। और <clears throat> ये देखिए दो ठो इसका रिले, रिले का कंट्रोलर लगा हुआ है। इसमें देखिए डबल रिले लगा हुआ है इसमें और डबल नाइन जीरो नाइन लगा हुआ है। एक ठो यहाँ पर है, एक ठो इस जगह पर देख ले सकते हैं, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला, दो ठो नाइन जीरो नाइन इसमें लगा हुआ है। तो इसमें और इसका देखिए आउटपुट सॉकेट है जिसे आप ले सकते हैं। इसका ये फ्यूज यहाँ पर है, देख सकते हैं, बाहर से आप लोग दिखा दे रहे हैं, ये सॉकेट है, इसका ये फ्यूज है। तो इस, इस वाले से इसमें ज़्यादा थोड़ी कंपोनेंट दी गई। कंपोनेंट देने के बाद फैसिलिटी है कि इसमें एक पुशर बटन की फैसिलिटी दी गए हैं, जो ऑटो कैट तो बीप बीपर नहीं है, इसमें हटाकर इसमें पुशर बटन की दी गई। इसमें इस नए वाले से इसमें फैसिलिटी अच्छी है क्योंकि इसमें पुशर बटन है जो कभी बाय डिफ़ॉल्ट आपके लाइन में प्रॉब्लम आ जाती है या कुछ ज़्यादा वोल्टेज हो जाती है तो ऑटोमेटिकली ये अपना stabiliser अपना पावर कट कर लेगी। लेकिन इसमें ऐसी बात नहीं है, ये पावर इसमें जाती रहती है और ये बीप करते रहती है, खाली वोल्टेज ऑटो कट होती है। इसमें क्या होता है कि दिक्कत हो सकती है, ट्रांसफार्मर आपका जल सकता है, लेकिन इसमें है कि ट्रांसफार्मर आपका जलने का कोई संभव नहीं है, ये ऑटोमेटिकली ही अपना पूरा पावर कट कर लेता है। तो इससे मैं मेरे को एक बात अच्छी लगी पुराने वाले में, लेकिन नए वाले में फैसिलिटी अभी नहीं दी गई। और बात कीजिए रेट की, तो रेट मेरा एक काफ़ी पुराना, तो फ़िलहाल अभी के महंगाई के अनुसार तो ज़्यादा इसका रेट लगा ही है, लेकिन ये काफ़ी सस्ते में आ गई थी उस उस वक्त और अच्छी क्वालिटी में आई थी ये। तकरीबन वन हंड्रेड रुपये के आए, वन थाउजेंड रुपये के अंदर आ गया था, लेकिन इसमें मेरे को पच्चीस सौ रुपये लग चुका है, तो पर भी यह उतनी अच्छी क्वालिटी में नहीं आई है। तो चलिए मैं इसे पावर दोनों को देखकर देखता हूँ कि किस प्रकार ये दोनों वर्क करती है और किस प्रकार इसका फैसिलिटी है। चलिए मैं ये दोनों को पावर दे लेता हूँ। देखिए दोनों में पावर आ चुकी है। इसमें देखिए जल रही लाइट, इसका लाइट थोड़ा भी ख़राब हो चुका है देखिए, लेकिन इसमें जो मैं देखिए इसमें लाइट ख़राब हो चुकी है, लेकिन इसे पावर देने के लिए आपको लाइन दे दीजिए तो भी पावर नहीं आएगी, इसे पुश करना पड़ेगा तो भी पावर आएगी। देखिए देख लिए पावर आ चुका है, लेकिन इसका लाइट थोड़ा ख़राब हो चुका है, ठीक है। और देखिए इसमें आगे चुका है। देखिए इसका वोल्टेज मैंने 200 पर अभी इसे बढ़ाऊंगा, अढ़ाई सौ पर मेरा किया हुआ है। देखिए अढ़ाई सौ पर ये बीप देने लगेगी और ये लाइट ब्लिंक करने लगेगी और देखिए इसे साउंड देना लगेगा, लेकिन इसमें लाइन है ही अभी तक। इसे आप कम कीजिएगा तो देखिए आवाज़ बंद हो जाएगी। देखिए बंद हो चुका है आवाज़ और आपका ये ठीक है stabiliser वर्क आप ले सकते हैं, वोल्टेज आउटपुट करने लगेगी। लेकिन इसमें क्या होता है कंपेयर, देखिए इसका जब मैं वोल्टेज बढ़ाऊंगा तो देखिए क्या होगी। अढ़ाई सौ वोल्टेज पर मेरा किया हुआ है, अढ़ाई सौ के बाद ये ऑटो कट हो जाएगी। तो ऑटो कट की स्थिति में ये पूरा अपना वर्क लाइन ही काट देगी। देखिए अब जब तक आप इसमें लाइन नहीं दीजिएगा तब तक ये stabiliser वर्क नहीं करेगा। तो वर्क लाइन देने के लिए क्या करना है, पुशर को प्रेस करना के लिए रहेगा। जब तक आप पुशर प्रेस नहीं कीजिएगा इसमें लाइन आएगी। अब दिन रात कभी भी छोड़ दीजिए कोई दिक्कत नहीं, पूरा अपना ये लाइन काट चुका है। आपको इसमें कम करने की ज़रूरत नहीं, आवाज़ नहीं करते रहेगी। stabiliser में पूरा का पूरा लाइन कट चुका है। जब आप इसके प्रेस कीजिएगा तो ही लाइन आएगी। देखिए अभी तक नहीं कि लाइन बार बार काट दे रही, क्योंकि मैंने अभी वोल्टेज बहुत ज़्यादा किया हुआ है, तो इसे मैं कम कर लेता हूँ। इसके बाद पुशर को दूंगा। देखिए ये ले चुका अपना लाइन। तो इसमें ओल्ड वाले में मेरे को फैसिलिटी है बहुत अच्छी लगी कि इसमें अच्छी क्वालिटी में ट्रांसफार्मर भी मेरे को मिला और अच्छी क्वालिटी में इसका बाइंडिंग किया हुआ भी है। और इसमें एक फैसिलिटी है पुशर वाला बहुत अच्छी लगी, जिसे ए, ए, मेरे stabiliser को कोई क्षति नहीं हुई। लेकिन ये ओल्ड वाला में थोड़ा, वो न्यू वाला में थोड़ा सा इसका प्रॉब्लम है। देखिए तो आपको लगता है कि <clears throat> आप ले तो इस प्रकार का ही stabiliser ले, ये भी ठीक है, ये भी अपनी जगह पर ठीक है। फिलहाल मेरे में इस फैसिलिटी नहीं मिली है, लेकिन कंपेयर किया जाए न्यू वाले तो न्यू वाले अभी तो अच्छी कंडीशन में है। और देखता हूँ मैं इसे वर्क करता हूँ। आप लोग कभी लेने के लिए रहे कि आप किस प्रकार का stabiliser है, तो आपको मेरा सजेशन है कि मैनुअली रूप से जो ऑपरेट होती है stabiliser, उसे ही परचेज कीजिए, क्योंकि इसका बनाना भी इजी है और अपने घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं। कुछ प्रॉब्लम होती है, जैसे चैनल का प्रॉब्लम हुआ तो घर पर ही इसे चेंज कर सकते हैं, मीटर का चेंज कर सकते हैं। और <clears throat> इसमें एक फैसिलिटी ये भी है कि आप जितना वोल्टेज आपको लेना रहेगा उतना वोल्टेज पर आप वर्क कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि अढ़ाई सौ मेरे वर्क करना है, डेढ़ सौ पर भी करना है, दो सौ पर भी करना है, जितना आपको वोल्टेज लेना रहे इसे आप ले सकते हैं। देखिए देखिए मैंने इसे कम कर दिया। देखिए अभी फ़िलहाल कितना वोल्टेज कम बता रही है, देखिए दो सौ अभी बता रही है। देखिए दो सौ कुछ पार, दो सौ तीस बीस के लमसम में वोल्टेज बढ़े। तो आपको जितना वोल्टेज आपको इस stabiliser से लेने का मन रहेगा उस प्रकार ले सकते हैं। लेकिन ऑटोमेटिकली stabiliser में क्या अढ़ाई सौ पर फिक्स कर दिया तो अढ़ाई सौ वोल्टेज ही आपको निकाल कर देगा, चाहे वोल्टेज आप कितना भी रहे आप आपको लेना हो, लेकिन अढ़ाई सौ ही फिक्स किया हुआ उस पर रहता है तो अढ़ाई सौ ही लीजिएगा। दो सौ पर फिक्स किया तो दो सौ ही आएगा। लेकिन इसमें है कि मैनुअली रूप से आप चेंज कर आप जितना वोल्टेज लेना चाहते हो 1 kva stabilizer से उतना ले सकते हो। तो इस बात इसमें एक बात अच्छी है automatic stabiliser से मैनुअली stabiliser में। तो आप लोग को जब भी कोई परचेज़ का मन हो तो आप जिस प्रकार से आपको stabiliser की ज़रूरत हो उस प्रकार से ले। मेरा सजेशन तो रहेगा कि आप मैनुअली रूप से ही लीजिए और इसका यूज करके देखिए कि कितना अच्छी क्वालिटी में आता है। मैंने पहले भी मैनुअली रूप से ही यूज़ कर रहा हूँ, अभी भी मैंने मैनुअली ही रूप से यूज करने के लिए ये stabiliser लिया हूँ। तो आज के वीडियो में बस यही था दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आप मेरे चैनल पर नया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।